उपाग्देच्च महोदयया ठीक है कि हम प्रगजसील हैं लेकिन हमारी गती में तेजी आनी चाहिए सरम की तरफ हमारा अधिक ध्यान जाना चाहिए जो पंचवर्सी उजनाय हमने बनाई हैं उनमें हमारा लच्च केवल यह नहीं था कि हम अधिक अन्न पहला करें हमारा लच्च यहां भी था कि अच्छे आन्मी पहला करें जिससे की भारत में रहने वाले प्रतेक नागरी का ठीक विकास हो मैं इस बास्ते सहमत हूँ कि राज्यों में जहां बहुमत के आधार पर विरोधी दलों की सरकारे हैं उनको तोड़ने का अधिकार केंद्र को नहीं होना चाहिए लेकिन फिर भी हमें इस्तिती को देखते हुए भेद करना चाहिए गुजरात की सरकार तूट गई इसके लिए हमको अपसोस नहीं करना चाहिए जहां तक इस बिल का सम्मन्द है मैं इसकी कमियों की तरफ आपका अध्यान दिलाना चाहता हूँ जिससे की आपको उसे ठीक करने की प्रेड़ा मिले और इसको आप ठीक करके वहां का काम चलाएं इसका आसे या भी नहीं है कि जो पार्टी सरकार चलाती है वह सब सही काम करती है लेकिन फिर भी मैं आप मानता हूँ कि जो गुजरात की सरकार तूट गई वह अच्छी बात हुई है गुजरात के लिए आपने संसर सदस्यों की जो समिति बनाई है वह एक ठीक कदम है लेकिन इस बात का आस्वासन भी आपको देना चाहिए कि राज्यों जिला इस्तर पर जो समितियां आप बनाने जा रहे हैं उनको सरवदली बनाएंगे ताकि जनता की जो कठनाईयां हैं वे आपके सामने प्रत्त चरूप से आ सके और उनकी भावना की अंसर वहाँ पर कुछ काम हो सके अगर ऐसी बिवस्ता नहीं होगी और बाहर के लोगों को आप उन समितियों में रखेंगे जिनको गुजरात की समस्याओं का कुछ भी ग्यान नहीं है तो पैणा मिया होगा की आप गुजरात की समस्याओं को हल नहीं कर सकेंगे इसलिए मैं सुझाओं देना चाहता हूँ कि आप इसमें ऐसी कानूनी बिवस्ता करें की जिससे की बिविल इस तरों पर सरवदली समितियां बनाई जा सकें और उनके माध्यम से सरकार के सामने सुझाओं आए कि वहाँ पर किस तरह से काम होना चाहिए गुजरात और दोगिक मामलों में अनराज्यों से थोड़ा भिन्न है फिर भी वहाँ की इस्ति या है कि आज भी प्रतिव्यक्ति आए 300 रुपई से अधिक नहीं है आज गुजरात में अनराज्यों के मुकामले सबसे अधिक कर लगे हुए है या उचित नहीं है उसी तरह लापरवाही और उदासिंता बरतने वालों के खिलाब भी प्रावधान करना चाहिए तबी हालात पर काबू पाया जा सकेगा उपाध्यच महोले अगर भारत की आर्थिक ब्यवस्ता को हम देखें तो या कहने में कोई तुर्ट नहीं होगी कि करसी उसका आधार है किसी भी देश की सामाजिक और आर्थिक इस्तिती उस देश की भूमी की उत्पालन सक्ती पर निर्भर रहा करती है यद भूम की उत्पालन सक्ती में कोई कमी हो जाती है तो उस देश की आर्थिक और सामाजिक इस्तिती में भी कुछ परिवर्तन आरंब हो जाता है करसी भारत के लिए एक आर्थिक ब्यवस्ता ही नहीं है यह एक संस्कृती भी है जो लोग आंदोलन में बिस्वास रखते हैं इनको पता ही होगा कि जितने भी आंदोलन इस देश में होते हैं वो इस समाज के नाम से धर्म के नाम से जाती के नाम से या राजनीती के नाम से होते हैं ऐसे आंदोलनों में कोई भी समाज सामिल हो लेकिन करसी समाज उसमें सामिल नहीं होता है उस आंदोलन के साथ करसी समाज की सानवोती भी नहीं होती है इसलिए यदि सभी बातों को ध्यान में रखकर हम देखें तो इस देश के लिए आवस्य क्या होगा कि हमारी संस्कृति की रच्छा के लिए और जीवन प्रणाली की रच्छा के लिए कृसी पर पिसे ध्यान दिया जाए कृसी के छेतर में इस वर्ष काफी प्रगत हुई है यद याप 1801 से 1901 तक का काल देखें तो आप देखेंगे की हमारे देश में 31 आकाल पड़े जिन में 4 करोण लोग मरे लेकि एक बात मैं विशेश रूप से इस अवसर पर कहना चाता हूँ आज कल हम लोग मानव सक्ती पर जादा ध्यान ना देकर पूजी पर जादा निरबर रहने की कोशिस करते हैं आपको याद होगा लगवक 5 दसक पहले जापान की आर्थिक ब्योस्ता बिगड़ गई थी लेकि में किर्सी की सिच्छा दी जाती है जिनसे 16,006 प्रतिवर सिच्छा प्राप्त करके निकलते हैं आज हमारे देश में प्रयाप्त किर्सी विश्विद्याले इस्थापित हो चुके हैं हमारे देश की 120 करोड जन्जंत्या को देश्टी में रखते हुए जापान एक बहुत चोटा सा राज्य है सायद हमारे राजिस्तान से कुछ ही बढ़ा है इसके अत्रिक्त स्वास्तेवन सिच्छ जैसी सेवाओं पर लगातार बड़ता खर्च भी किसानों कुकी परिसानी बढ़ा रहा है